भाई फंसने से अच्छा है सावधान हो जाओ, क्योंकि बहुत बुरी हालत है। जिस हिसाब से, सच बता रहा हूं, जिस हिसाब से कोरोना के पेशेंट्स के साथ में आज जाती हो रही है ना भाई साहब, भगवान ना करे किसी को कोरोना हो, किसी को ना हो। हाथ दो, हाथ जोड़ के अपने ना, अपने लिए दुआ मांगो, सबके लिए दुआ मांगो, किसी को कोरोना ना हो साहब। आज सोसाइटी की बात बता रहा हूं, एक को कोरोना हो गया और वो इन्फेक्टेड है, उसको क्वारंटाइन कर दिया गया, वो हॉस्पिटल गए। हॉस्पिटल वाले, प्राइवेट हॉस्पिटल वाले कोरोना केस में कितना चार्ज कर रहे हैं पता है? दो लाख रुपए। इनफैक्ट ये शुरुआत ही है, वो बिल कितना फटेगा किसी को नहीं पता। और आज ही सोसाइटी में इसकी न्यूज थी कि उसकी हेल्प करनी है दो लाख रुपए इकट्ठे करने में। ये हालत है। और अगर आज भी हम लोग नहीं चेते साहब, कहां से लाओगे कोरोना के इतने पैसे? भाई साहब घर बैठ जाओ, मत बाहर निकलो, एक बार के लिए रुक जाओ, फिर से रुकना पड़ेगा। पता नहीं गवर्नमेंट पिछली बार जब इतने केसेस थे ही नहीं तब लॉकडाउन इतनी सख्ती थी, आज क्यों नहीं हो रहा है? पर एक बात बताओ कि गवर्नमेंट ही आपकी जान की जिम्मेदार है क्या? क्या आपको खुद को समझ नहीं आ रहा? फिर कहोगे साहब मजबूरी है। ऑफिस वालों को भी समझना चाहिए भाई साहब, घर पे बैठा के काम कराओ, मत निकालो बाहर। और अभी नहीं चेते तो यह हालत और खराब हो जानी है, बहुत खराब हो जानी है। उसके बाद है ना हम संभल नहीं पाएंगे, सच बता रहा हूं। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर जितने जरूरी हो तभी बाहर निकलना, नहीं तो अभी मत निकलो, एक बार बाहर मत निकलो। ये ये आज का सेशन दिखा दो एक बार, जिसको लग रहा है कि नहीं नहीं कोई कोरोना नहीं है, भाई साहब ऐसा कुछ नहीं है, न्यूज में जाके देखो, बीबीसी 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 से ऑथेंटिक तो कोई न्यूज नहीं मानते आप, चलो बाकी तो चैनल चिल्लम चिल्ली करते हैं, उनका कोई न्यूज का ठिकाना नहीं है, लेकिन बीबीसी तो झूठ नहीं छापता। बीबीसी की एक बार आप यूट्यूब की चैनल खोल के देख लो।